Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कि आपके लाइफ में न्यू फेज स्टार्ट होने वाला है एंड डेफिनेटली हम उसके ऊपर चर्चा करेंगे क्या क्या आपके लाइफ में नई शुरुआत होने वाला है। वो कोई भी फील्ड में हो सकता है, पर्सनल लाइफ हो सकता है, आपके love life, relationship, marriage, related to your career या प्रोफेशनल लाइफ, कुछ भी वो हो सकता है। Okay, so let's see, let's find out. ये रीडिंग बिल्कुल टाइमलेस है, जेंडर न्यूट्रल रीडिंग है, मेल फीमेल सभी के लिए है। और आप जानते ही हो कि मेरा जो कैंडल वैक्स रीडिंग्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होते हैं, क्योंकि मैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा क्लूज देती हूँ ताकि आपको पता चले कि रीडिंग आप ही का है। सो जेंडर न्यूट्रल तो है ही, मेल फीमेल सब लोग देख सकते हो और टाइमलेस भी है। But this is a general prediction, तो हो सकता है कि रेजोनेट करे, हो सकता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन ना करे। तो जो कर रहा होगा प्लीज़ ले लेना, बाकी को जाने देना। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें और Instagram में फॉलो करें। So let's see. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लाइफ में एक नई अध्याय क्या शुरुआत होने वाला है उनके लाइफ में। ओके, बहुत सारे लोग इस वक्त हो सकते हो कि आपके माइंड पे ना काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन्स है कि जो चीज़ आप चाहते हो क्या वो सफलता आपको प्राप्त होगी या नहीं। वो हो सकता है कि आपके लव लाइफ में, वो हो सकता है आपके करियर में, वो हो सकता है आपके स्टडीज़ में। आप इस तरह के हाथ जोड़ के प्रार्थना कर रहे हो, प्रेयर्स कर रहे हो लगातार। ओके, कभी-कभी आपका विश्वास ना डगमगा जाता है, जो मुझे यहाँ पे बिल्कुल महसूस हो रहा है। जिस तरह, जिस तरह से यहाँ पे देखो, एक, आ, एक इंसान जो डेफिनेटली वेट कर रहा है, आप किसी चीज़ का वेट कर रहे हो बहुत, एंड डेफिनेटली वो चीज़ आपके लिए आ रहा है। ओके, स्टेप वाइज हो सकता है कि वो चीज़ आपके पास आए, धीरे धीरे आए। बहुत ज़्यादा मैं, मुझे जितना तक लग रहा है पास में आपने काफ़ी ज़्यादा चुनौती का सामना किया है, ट्रायल्स एंड एरर दिया है। ठीक है, जिस तरह से होता है ना, यहाँ पे ऑलरेडी दिया आ चुका है। ओके, सो डेफिनेटली आपके लाइफ में जो रोशनी है वो आने वाला है। जितना भी डिले हो रहा था आपके लाइफ में इतना दिन तक, जितना भी समय आपने ऑलरेडी बिता दिया था, ठीक है, वो डेफिनेटली अभी वक्त आ चुका है कि उसको फ्रूटफुल होना है। यहाँ पे the number 9, the number 6, यहाँ पे देखो टू हैंडल वाला एक जग यहाँ पे आ चुका है, ठीक है, जिससे हो, होता है ना कि गार्डन में हम पानी डालते हैं या हम पानी पीते हैं, उस तरह का जग अगर यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, जग के अंदर क्या रहता है, पानी रहता है, पानी मतलब emotions, right, water means emotions. So definitely आपके एटलीस्ट इमोशनल फुलफिलमेंट होते हुए दिखाई दे रहा है। जिस तरह का ज़िंदगी आपने कल्पना किया था, किसी का साथ जो आपके साथ हमेशा रहे और पूरी तरह से आप फुलफिल्ड हो उसी से, ठीक है। लव करना बहुत बड़ा बात नहीं, बट लव का जो अल्टीमेट रिजल्ट है वो आपको डेफिनेटली मिलने वाला है। यहाँ पे बार बार मुझे दिख रहा है क्लाउन, ठीक है। क्लाउन कहाँ पे दिखता है? जनरली सर्कस और एनी टाइप ऑफ थिएट्रिकल जगह पे। हो सकता है कि आप कोई भी पार्टीज में जाओ और किसी स्पेशल को आप मिलो। यहाँ पे सेवन लेटर यहाँ पे आ चुका है, seven, okay, all right. So हो सकता है विद इन सेवन वीक्स या सेवन डेज या सेवन मंथ्स भी हो सकता है कि आप ही किसी पर्सन से मिलो। एट भी इम्पोर्टेंट नंबर है, कैंसर साइन इम्पोर्टेंट है यहाँ पे, ओके। कुछ पल आपको इस तरह से लगता है ना कि आपकी ज़िंदगी में जो होने वाला होता है तो वो क्यों नहीं होता है, इतना लेट क्यों होता है, हो, होगा भी नहीं होगा, इस तरह से भी आपका फीलिंग आता है, आपका फीलिंग डगमगा जाता है, कभी-कभी आपका, आपका भरोसा उठ जाता है सब कुछ चीज़ से, बट इस तरह से नहीं है। ओके, मुझे लग रहा है यहाँ पे एक पिक्चर क्रिएट हो रहा है जहाँ पे इट्स, इट्स लुकिंग लाइक एक कार्ड यहाँ पे हुआ करता है, ओरेकल डेक से मैंने आपको दिखाया था। This is beyond something, it's related to sea, समुंदर। So something message in a bottle, ठीक है, कहीं और बहुत दूर से, लॉन्ग डिस्टेंस से आपके लिए एक मैसेज आने वाला है। वो मैसेज हो सकता है, ठीक है, यहाँ पे एक हॉर्स बन चुका है, ठीक है, तो डेफिनेटली मुझे लग रहा है बहुत तेज़ी से, ओके, वो चीज़ आपके पास आएगा जिस चीज़ का आप पेशेंस से इतना दिन से आप वेट किए थे। आप खुद देखो इसका शेप क्या है। Every time something ice cream cup और समथिंग इज कमिंग, कुछ दिनों से ये मैं देख रही हूँ। कुछ फ्लावर बुके हो सकता है, आइसक्रीम कप हो सकता है। आप अभी नॉन वेजिटेरियन हो तो आपको ये चिकन का लेग भी दिख सकता है। मतलब some temptation, some offers, some proposal, some get togethers, parties, enjoyment.
एंजॉय भी करना चाहिए राइट साथी तो है बट एंजॉयमेंट सपोज़ आपके पर्सन हो सकता है कि फुर्सत ही नहीं निकाल पाते हो। इतना ज़्यादा वो बैलेंस नहीं कर पाते हो अपने वर्क और लाइफ में। आपको समय नहीं दे पाते थे। बट अभी से देखो, आपको वो समय देना भी स्टार्ट करने वाले हैं। ओके जिस तरह से मुझे लग रहा है सेजिटेरियस यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो सकता है। ओके और डेफिनेटली यहाँ पे मुझे लग रहा है with the chariot okay cancer sign important है और चैरियट मतलब क्या है? आगे बढ़ने वाला। कभी भी पीछे नहीं देखना है आपको। अभी कुछ ही समय में within seven weeks to seven months आपके पास कुछ मिरेकल्स आ जाएँगे, जिसका आपको इंतज़ार था। And definitely you will write in the comment section कि मैम या दी मेरे पास आ चुका है वो चीज़। ओके, तो सेलिब्रेशन एक कप यहाँ पे भी एस ऑफ़ कप्स यहाँ पे क्रिएट क्रिएट हुआ। उसका मतलब क्या है? फर्टिलिटी कुछ फर्टिलिटी रिलेटेड प्रॉब्लम्स अगर थे ठीक है। फर्टिलिटी ये भी होता है कि आपने बीज ऑलरेडी डाल दिया और वो पेड़ बना एक ही दिन में वो फल नहीं देता राइट एक दिन में फल देता है? नहीं ना। तो पेशेंस का इंतज़ार डेफिनेटली बोलता है ना कि सब्र का फल मीठा होता है। आपके घर में हो सकता है कोई चाइल्ड बर्थ हो और उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा मिरेकल पावर्स हो। हो सकता है वो आप ही के चाइल्ड हो। उनके अंदर स्पेशल पावर होंगे। कुछ लोग हैं यहाँ पे हो सकता है कि आपके चाइल्ड के ना मघा नक्षत्र हो सकता है या आपके खुद के, जो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है ऑथोरिटेटिव है। आपके किसी के मुझे लग रहा है बॉस के साथ आपका मैरिज होने वाला है। दे में भी बॉस हो सकता है आपके ऑर्गेनाइजेशन का ना हो तो और भी कंपनी का हो सकता है। बॉस या मैनेजर, जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे, आप सो रहे होंगे मतलब थोड़ा सा लेट रहे होंगे और आपके आसपास दो कुछ इस तरह से चीज़ होगा। आइदर तो वो पिलो हो सकता है, तकिया हो सकता है या आपके पार्टनर। <laughs> यहाँ पे तो दिख रहा है दोनों लोग सो रहे हैं यहाँ पे। ओके। या दो तकिया हो सकता है या बेड साइड टेबल हो सकता है दो। ओके। किसी के नाक पॉइंटेड बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। आपके घर के आसपास कोई आ, पानी की जगह हो जहाँ पे ना बहुत ज़्यादा चिड़िया आते हैं या डक्स आते हैं, डक्स है वहाँ पे। ओके, ऑल राइट।
ओके, कुछ लोग यहाँ पे इस तरह से ट्रैवल करने वाले हो, जिस देश में या जिस जगह पे वो वहाँ पे थोड़ा सा ट्रैवल है, बट मुझे दिख रहा है कोई ठंडी जगह नहीं दिख रहा है, कुछ इस तरह का जगह दिख रहा है जहाँ पे थोड़ा सा गर्मी है। For example United Arab Emirates, वहाँ पे हो सकता है, या कोई डेजर्ट एरिया हो, या हमारे देश का देखें तो गुजरात राजस्थान हो सकता है। ओके, मतलब आपको कोई वर्क पर्पस से या ट्रैवल आप करो। ओके, कुछ लोग यहाँ पे एंजॉय करते हुए दिखाई दे रहा है वाटर स्पोर्ट्स, क्योंकि गर्मी का मौसम आने वाला है। भले ये टाइमलेस रीडिंग है, फिर भी मैं बोल रही हूँ कुछ water related activities, rain dancing हो सकता है कि आप अपने पार्टनर को लेके रेन डांस करने जाओ। Okay, and you will enjoy. Okay, you will मतलब लग्जरी जो है ना आप सोक कर लोगे, मतलब एब्जॉर्ब कर लोगे लग्जरी को। So luxury is also coming. Capricorn यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है, मकर राशि यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है। कुछ offers in the form of हो सकता है कि कॉन्ट्रैक्ट्स आपके पास आए, ठीक है, और आपको कोई बोले इन्वेस्ट करने के लिए, थोड़ा सा संभाल के देख लेना कि वो सही है या नहीं आपके लिए। Okay, so read the documents before you sign. Okay, followers, अगर आप कोई ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हो, फॉलोअर्स सब्सक्राइबर्स आपके काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। ओके, खुशहाल ज़िंदगी का जो आपने कामना किया था वो तो होगा ही होगा। क्वीन ऑफ पेंटाकल्स का यहाँ पे एनर्जी है, जहाँ पे आपके पार्टनर या आप खुद इस तरह से एनर्जी में रहोगे। हाई वाइब्रेशन एनर्जी, जहाँ पे पैसा का कोई कमी नहीं और प्यार का भी कोई कमी नहीं। ओके, कुछ लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए हो, सो लोअर वाइब्रेशन से आप लोग हाई वाइब्रेशन ऑफ लव से पहुंचोगे। अब आपको पता है लोअर वाइब्रेशन होता है lowest vibration, it's not lower, lowest vibration होता है डर, fear, and the highest vibration is of love. So definitely okay, यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स का भी एनर्जी है, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन। मतलब आप इतना ज़्यादा कमाना शुरू कर दोगे, आपका हाई इनकम होगा, सैलरी बढ़ेगा, और उससे क्या होगा ना, आप ज़्यादा इंटेक करोगे फूड का, मतलब खुशी से, जैसे बोलते हैं ना बहुत ज़्यादा खुशी में भी हम लोग खा जाते हैं ज़्यादा। पार्टीज देना, फूड रेस्टोरेंट्स विजिट करना, होटल्स विजिट करना। Okay, all right, that's good.
कुछ जगह पे आप जाने वाले हो जहाँ पे ना आपका कंफर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, जॉब का। मतलब अनएक्सपेक्टेड, आप शायद ऐसे ही सोचोगे कि चलो इंटरव्यू में अपीयर हो जाते हैं, देखते हैं, पर हो जाएगा वहाँ पे। आपका जो स्किल्स है, आपका जो कॉम्पिटिटिव स्ट्रेटजी है ना, उससे आपका जो टारगेट है वो आप ज़रूर फुलफिल करोगे। कुछ लोग टारगेट ओरिएंटेड जॉब में हो, इसलिए मैं बोलती हूँ ना लास्ट तक देखो, आप लोग देखते नहीं हो लास्ट तक, तो आपको कैसे समझ में आएगा, कंफ्यूजन रह जाता है इसलिए। ओके ऑल राइट, और देखते हैं कि क्या आ रहा है। आप आ, जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे ना, आपके हाथ थोड़ा सा स्लिपरी हो सकता है, मतलब कुछ क्रीम लगाए होंगे या कुछ इस तरह का स्टिकी आपके हाथ में होगा या आसपास होगा, कुछ फीलिंग्स इस तरह से मुझे आया। ओके, सो यहाँ पे हो सकता है कि आप किसी के ऊपर बहुत ज़्यादा स्टिकी थे, क्लिंगी थे रिलेशनशिप में, और वहाँ से आपका सेपरेशन हो चुका था। बट यहाँ पे अगर मुझे दिया पहले ही दिख गया है, so it's like the sun energy, कि जहाँ पे आपके लाइफ में फुलफिलमेंट जिसको बोला जाता है ना, लोगों के पास पैसा रहता है, सब कुछ रहता है, घर रहता है, मकान है, गाड़ी है, ज़मीन है, जायदाद है, लेकिन खुश नहीं है। बट यहाँ पे मुझे खुशी दिखाई दे रहा है, बच्चे का सुख दिखाई दे रहा है, भविष्य अच्छा, सिक्योरिटी दिखाई दे रहा है, स्टेबिलिटी दिखाई दे रहा है, कंफर्ट जोन में आप जाने वाले हो। बहुत ज़्यादा डर रहे थे, उस डर से आप आगे जाने वाले हो, ठीक है। Lower vibration to higher vibration होने वाला है। काफ़ी ज़्यादा मुझे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव मैसेजेस आए। अभी हम देख लेते हैं with the oracle cards. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए क्या आने वाला है, new phase of their life. Initiation देखा, कोई आपको डेफिनेटली मुझे लग रहा है इनिशिएट मतलब कुछ शुरुआत, प्रपोजल्स, ठीक है, spiritual testing of the Ra and the lady Isis. यहाँ पे आपका कुछ, अगर आपके फेस, जिस तरह से मैंने आपको बताया कि आप बहुत ज़्यादा ट्रायल एंड एरर, मतलब बहुत ज़्यादा परीक्षा लिया गया है आपका, यूनिवर्स लिए या किसी ने लिया, ठीक है, तो परीक्षा का जो फल है वो आपको मिलेगा क्योंकि आपने स्टार्ट किया था, इनिशिएट किया था, तो वो चीज़ डेफिनेटली, या आपका कोई, आप ज़रूर कुछ न्यू इनिशिएटिव आप लोगे अपने करियर के लिए और आपका प्लान्स जो है ना वो काम कर जाएगा, ठीक है। दूसरा देख लेते हैं, Wow, knot of Isis, energetic stabilization with the buckle of the beloved. ठीक है, जो भी आपसे प्यार करते थे उसके साथ आपका गठबंधन होने वाला है। देखो बकल ऑफ द बिलावेड, गठबंधन कब होता है? शादी के समय पे ही होता है। सो कोलैबोरेशन, ठीक है, पार्टनरशिप, नॉट गठबंधन जिसको बोलते हैं, ठीक है, शादी के समय पे होता है वो। ओके, और देखते हैं, दो चीज यहाँ पे आया, dark mysteries, enter that chamber of the dark goddess. यहाँ पे बहुत कुछ रहस्य आपके सामने, सच्चाई आपके सामने होगा। Soul retrieval, deep soul healing with the goddess. जो भी दुख परेशानी से आप सामना कर रहे थे इतना समय से, वहाँ पे हीलिंग आपके लिए आ रहा है। और यहाँ पे हीलिंग आ रहा है फ्रॉम द सन। देखो बॉटम ऑफ द डेक खुद देख लो क्या आ रहा है यहाँ पे, the abundance of the sources. ठीक है, यहाँ पे क्या है, फूल, यहाँ पे क्या है, इस चीज को क्या बोला जाता है, लास्ट टाइम पे भी आया था या आज, आज भी आ रहा है, मतलब अबंडेंस। ठीक है, यहाँ पे it's a bunch of grains, चावल या गेहूँ, what ever be it is. ठीक है, तो डेफिनेटली प्रॉफिट आपके और शुभ मुहूर्त के समय पे ही यूज किया जाता है ये सारे चीज। घर में आता ही है बहू तो डेफिनेटली वो चावल के वहां पे रखा जाता है, राइट। तो यहाँ पे शुभ समाचार आपके लिए आ रहा है। So you don't need to worry about it. समझ में आया? You don't need to worry all about this. So you just keep faith, surrender to God and everything will happen. So this is all about today's reading guys. आप अपने टारगेट तक जरूर पहुंचोगे। ओके, विद इन सेवन ही मुझे आया था आज नंबर में। सो हो सकता है विद इन सेवन या हो सकता है जुलाई मंथ, टाइमलेस है, कभी भी हो सकता है। Okay, so this is all about today's reading guys, and I hope you like it, and if you like please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness. Thank you guys and love you a lot.